कायनात में कोई इतनी शिद्दत से किसी का इंतज़ार नहीं करता जितना अल्लाह पाक अपने बंदे की तौबा का करता है। जब दर्द बढ़ने लगे और कुछ भी समझ ना आए तो अपने रब की तरफ चले जाओ, क्योंकि दिलों को सुकून उसकी याद में है। दुनिया से अलहदा रहकर इज़्ज़त की बका का मज़ा हासिल करो। हंसना इंसान के जिस्म में नुकसानदेह बीमारियों से लड़ता है। जो लोग हर वक्त सोचते रहते हैं वो नफ्सियाती तौर पर किसी परेशानी में मुब्तला हैं। जो लोग हमेशा परेशान रहते हैं उनकी उम्र बाकी लोगों की निस्बत घटती चली जाती है। कभी कभी इंसान ना टूटता है ना बिखरता है, बस हार जाता है, कभी किस्मत से तो कभी खुद से। उन लोगों के लिए कामयाब बनो जो तुम्हें नाकाम देखना चाहते हैं। इंसान की ज़िंदगी के बदतरीन वक्तों में से सबसे बुरा वक्त जवानी में गुर्बत है। इस दुनिया में सुकून से जीने की एक ही तदबीर है कि हर इंसान के पास एक वसी कब्रिस्तान हो जहां वो लोगों की गलतियों और खामियों को दफना आए। किसी रिश्ते को कितनी ही मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन अगर इज़्ज़त और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। कभी कभी कोई वजह नहीं होती, बस यूं ही इंसान ज़िंदगी के पहिए में रेशम की तान की तरह उलझा चला जाता है। आगे जाने वाले पीछे रहे हुए लोगों को कभी याद नहीं करते। अल्लाह पर यकीन रखना, कभी कभी वो भी मिल जाता है जिसकी इंसान को आस भी नहीं होती। अजीब रिवाज है दुनिया का, अपनी रौनक भी दो और जहेज़ भी। कुछ लफ्ज़ों से लोग मर जाते हैं, कहने वाले ये क्यों नहीं सोचते। मुश्किलों में अपने ईमान को बरकरार रखना यही ज़िंदगी की असल हकीकत है। किसी इंसान के साथ ऐसा सलूक ना करो जो तुम अपने साथ नहीं चाहते।
ज़िंदगी में सब्र और शुक्र करना सीखो, उससे खुद की भलाई और दूसरों की खुशियाँ बढ़ती हैं। ज़िंदगी में सफ़र करना है तो रास्ते बदलते रहो पर मंजिल नहीं। दोस्ती और प्यार को महसूस किया जाता है, सिर्फ बयान नहीं किया जाता। सुकून पाना है तो अपने अंदर की खुशियाँ बढ़ाओ, बाहर की चीज़ों से उम्मीद मत रखो। नींद से नफ़रत करने का कोई फ़ायदा नहीं, बल्कि उसे अपना ज़रूरी हिस्सा समझो। अगर गरीब फाका से मर रहा हो तो यकीनन अमीर बदहज़मे से मरेगा। जवानी के फ़ैसले अक्सर जवानी में ही भले लगते हैं। दुनिया के अज़ीम रहनुमा वक्त के दिए हुए मयार से बुलंद होते हैं। ज़िंदगी का सबसे अज़ियतनाक काम मुसलसल किसी लापरवाह का इंतज़ार करना है। छोटे छोटे शिकवों से बड़े बड़े रिश्ते कमज़ोर हो जाते हैं। जो चीज़ आपको परेशान करती है वही चीज़ आपको अक्लमंद बनाती है। कुछ ना करना इंसान के अच्छे हालत को तबाह कर देता है। किसी बात पर ला इल्मी का इज़हार करना झूठ बोलने से बेहतर होता है। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो अपनी बातों को सुनते हैं और उन पर अमल करते हैं। वो चीज़ आपको कभी भी परेशान नहीं कर सकती जिसकी आपको ख्वाहिश ना हो। मुश्किल काम उस वक्त ख़तरनाक हो जाता है जब उसे आसान समझा जाए। इल्म पैसे से बेहतर है क्योंकि आपने पैसे की हिफाज़त करनी होती है, लेकिन इल्म आपकी हिफाज़त करता है। ज़िंदगी में एक बात याद रखना, इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक वो खुद हार ना मान ले।
जो इंसान दूसरों को शक की निगाह से देखता है, हकीकत में वो अपने किरदार की बुराइयाँ दूसरों में तलाश करता है। किसी के माज़ी पर उसकी तज़लील करने से पहले ये सोच लो कि कहीं उसका माज़ी तुम्हारा मुस्तक़बिल ना बन जाए। गलती निकालना तो बहुत आसान है, लेकिन किसी गलत को ठीक करना नई तामीर से ज़्यादा मुश्किल है। किसी की इस्लाह करने के लिए भी हिकमत व दानाई चाहिए। जब कभी तुम्हें अपने रिज़्क में कमी नज़र आने लगे तो कुछ माल अल्लाह को देकर अल्लाह के साथ तिजारत कर लिया करो। कोई सफ़र ला हासिल नहीं होता, मंजिल ना भी मिले तो रास्ते बहुत कुछ सिखा देते हैं। सो ज़िंदगी में कभी भी मुश्किलों से घबरा कर रुक ना जाना। ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो बहरे बन जाओ, क्योंकि बाज़ लोगों की बातें मायूसी में इजाफ़ा करती हैं। ज़िंदगी के जिस मकाम पर भी हो उसे तस्लीम कर लो और ये भी तस्लीम कर लो कि यहाँ तुम हमेशा नहीं रहोगे। लोग जितना भी दिल दुखाएं, ये बात याद रखा करें कि जब अल्लाह के बंदे हमें तोड़ते हैं तो उनका तोड़ना ही हमें अल्लाह से जोड़ता है। अगर इल्म को दुनियावी फ़ायदा हासिल करने के लिए सिखाया जाए तो कभी भी वो दिल में घर नहीं करता। सबसे सलाम कहो, अगरचा वो बुरे ही क्यों ना हो। अगर किसी से गलती हो जाए तो उसे दरगुज़र कर दिया करो। बेवकूफ़ों के साथ हरगिज़ बेतकल्लुफ़ ना बनो। मुझे ये एहसास बहुत सुकून देता है कि क़यामत के दिन हर चीज़ का हिसाब होना है। मुझे अब लोगों के दिए गए ज़ख्मों पर दुख नहीं होता, बल्कि उन लोगों पर तरस आता है। इस बात को जानने में शर्म महसूस मत करना जिसके जानने की तुम्हें ज़रूरत हो।
याद रखना, ऐसा इंसान कभी किसी का खैर ख्वाह नहीं हो सकता जो दोस्तों और रिश्तेदारों को लिबास की तरह बदलता हो। अगर कोई इंसान तुम पर एहसान करे तो पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा करो, फिर उस इंसान का, क्योंकि अल्लाह पाक ने उसे तुम पर मेहरबान किया है। ऐसा रिज़्क जिसमें ज़्यादा मेहनत भी ना करनी पड़े और वो हो भी हलाल, वो रिज़्क करीम कहलाता है। अगर इंसान जहन्नम से इतना डरता जितना अफलास से डरता है तो दोनों से बच जाता। अगर वो जन्नत की इतनी ही ख्वाहिश रखता जितनी दौलत की तो दोनों को ही पा लेता। ज़िंदगी की असल खूबसूरती ये नहीं है कि आप कितने खुश हैं, बल्कि ज़िंदगी की असल खूबसूरती तो ये है कि दूसरे आपसे कितना खुश हैं। जब रिज़्क में कमी वाक़ई होने लगे तो कसरत से इस्तिग़फ़ार किया करो। जिस शख्स के दुश्मन ना हो और सब दोस्त हों, उस जैसा मुनाफिक कोई नहीं, क्योंकि दुश्मन उसके होते हैं जो हक की बात कहता है। बुरे इंसान की सोहबत से परहेज़ करो, क्योंकि वो तलवार की तरह है, देखने में खूबसूरत और असर में ख़तरनाक। आंसू का हर कतरा दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा महंगा है, लेकिन कोई उसकी कीमत उस वक्त तक नहीं जान सकता जब तक वो उसकी अपनी आँख से ना निकले। दुख में कभी भी पछतावे के आंसू ना बहाओ, क्योंकि तुम वो खुश नसीब हो जिसे अल्लाह ने आज़माइश के काबिल समझा है। तंग दस्ती में सखावत करना, गुस्से में सच बोलना और ताकत के होते हुए माफ़ करना अफजल तरीन नेकियों में से है। तुम किसी के साथ भलाई करो और तुम्हें उसका बदला बुराई की सूरत में मिले तो समझ लो कि तुम्हारी नेकी कबूल हो गई है। जब आंखें नफ्स की पसंदीदा चीज़ें देखने लगें तो दिल अंजाम से अंधा हो जाता है। माफ़ी जिस कदर शरीफ की इस्लाह करती है उतना ही कमीने को बिगाड़ देती है।
मुसीबत के वक्त भी मुतमईन नज़र आओ और मुश्किलात के बावजूद भी खुश रहो। ज़ालिमों से इंसाफ की उम्मीद रखना बेवकूफ़ी है। गरीब इंसान का सबसे बड़ा मसला ये है कि वो अपने गरीब होने का हल उन्हीं लोगों के पास ढूंढता है जिनकी वजह से वो गरीब हुआ होता है। मैं उन लोगों से हमेशा मोहब्बत करता हूँ जो मुसीबत में भी मुस्कुराना जानते हों। हमेशा वो रास्ता मुंतखब करें जो बेहतरीन हो, चाहे वो कितना ही मुश्किल क्यों न हो। अपनी नाकामी से ही कामयाबी का रास्ता बना लो, क्योंकि नाकामी ही कामयाबी की पहली सीढ़ी हुआ करती है। सही काम को करने के लिए सही वक्त और सही लम्हे का होना ज़रूरी है। दूसरों की बदकिस्मती पर गौर करें, उससे आप अपनी बदकिस्मती को बर्दाश्त करने के काबिल हो जाएंगे। कोई भी उस चीज़ की ख्वाहिश नहीं करता जो आसानी से हासिल हो जाती है। इंसान के अंदर बर्दाश्त और साबित कदमी हर दर्द को ख़त्म कर देती है।